हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel Rohit Kumar study for job में। दोस्तों आज की इस video main ham physics mcq का चैप्टर टू देखने वाले हैं। चैप्टर तो टू नहीं है दोस्तों, भाग टू है, चैप्टर अभी वन ही चल रहा है। और मैं बिल्कुल कंप्लीट फिजिक्स करा रहा हूं दोस्तों, बिल्कुल जीरो से हीरो वाली फिजिक्स जिसको कहते हैं। कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति इस फिजिक्स को बहुत ही आसानी से समझ सकता है, बिल्कुल रसगुल्ला फिजिक्स है मेरे दोस्त। तो चलिए एमसीक्यू शुरू करते हैं, वीडियो को पूरा देखें दोस्तों, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें दोस्तों, और नए हों अगर चैनल पे तो भैया सब्सक्राइब कर लेना, बहुत बढ़िया लगेगा हमें भी और आपको भी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए देख लेते हैं। वे भौतिक राशियाँ जिसमें केवल खाली स्थान होती है और खाली स्थान नहीं होती उसे अदिश राशि कहते हैं। अब एक खाली स्थान खाली स्थान क्या मुद्दा है ये, चलो देख लेते हैं क्या मुद्दा है। ये कहना चाह रहा भैया इसका आंसर हो जाएगा बी। क्यों हो जाएगा मैं उसको तुम्हें बता देता हूँ। ये कह रहा वे भौतिक राशियां जिसमें केवल परिमाण तो होता भैया और दिशा नहीं होती तो उनको कहते हैं अदिश राशियां, और वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं उनको कहते हैं सदिश राशियां। आई बात समझ में भैया? अभी नहीं आई हो तो आगे आ जाएगी, टेंशन मत लेना बिल्कुल भी, ठीक है। तो मैं दोबारा बता देता हूं दोस्तों, वे भौतिक राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है दिशा नहीं होती तो उसको मेरे दोस्त अदिश राशि कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि नहीं है? इसने पूछा सदिश ना है भैया, इसका मतलब अदिश है वो राशि। अब देखो वेग भी सदिश है, विस्थापन भी सदिश है, बल भी सदिश है, तो फिर भैया सदिश कौन सी नहीं है? कार्य नहीं है, इसका मतलब ये अदिश राशि है, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है मेरे दोस्त, निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? सदिश राशि कौन सी? अब सदिश पूछ ली भैया इसमें, तो ऊष्मा, कोणीय गति, कार्य, अभी कार्य की तो बात ही करी, ये तो सदिश है ही ना, ये तो अदिश राशि है। समय, ठीक है, अब ये सारी, अब देखो समय क्या है, समय भी आपका कैसा है, सदिश राशि है, तो ये भी नहीं है। ऊष्मा भी सदिश है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? अब सुनो, सदिश नहीं, ये समय भी अदिश है, कार्य भी अदिश है, और ये ऊष्मा भी अदिश है, तो सदिश राशि का आंसर हो जाएगा इसका कोणीय गति, ठीक है। तो कोणीय गति क्या है इसमें, सदिश राशि है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आया भाई मजेदार क्वेश्चन, ये देखिए डर लगा देने वाला क्वेश्चन है, लेकिन भाई साहब डरना नहीं है। क्यों? अब डरे तो हम आज तक किसी से नहीं, इससे क्या डरेंगे, ये तो क्वेश्चन है। चलो देख लेते हैं। निम्नलिखित भौतिक राशियों पर विचार करें। भाई साहब क्या विचार करें, अब जरा देखना बड़े ध्यानपूर्वक। ऊर्जा, शक्ति, दाब, आवेग, तापमान, गुरुत्वीय विभव और उपयुक्त में से कौन सी सदिश राशि या सदिश राशियां हैं, यानी एक भी हो सकती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती हैं, हमें सदिश छांटनी है भैया। और अभी हमने थोड़ी देर पहले बात भी करी थी सदिश राशि और अदिश राशि की, हमने देखा था उसमें ऊष्मा थी क्या? उसमें ऊष्मा थी, इसमें ऊष्मा नहीं है। चलो खैर कोई बात नहीं। तो इसमें मेरे भाई जो आंसर हो जाएगा ना, इन ऑप्शन के हिसाब से अगर मैं आंसर देखूं तो केवल बी को मैं लगाऊंगा। क्यों लगाऊंगा? कि ये जो आवेग है ना, आवेग ये क्या है, सदिश राशि है, बाकी और सभी कैसी राशियां हैं, अदिश राशियां हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखता हूं मैं। तो निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? अरे भैया सदिश ही सदिश बरस रही है, क्या चक्कर है? संवेग एक सदिश राशि है, बाकी सभी अदिश राशियां हैं। ठीक है, चलिए बस दूसरे क्वेश्चन भी आ जाओ भैया। देखो देखो फिर सदिश आ गया, कोई बात नहीं, सदिश सदिश का झंझट ही खत्म हो जाता दिखे आज मुझे लगे। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? अब का सदिश राशि नहीं पूछ रहा भाई, ये भी सदिश है। अबे कहाँ भाग गया, ये रहा। ये वेग भी सदिश है, विस्थापन भी सदिश है, बल भी सदिश है, तो फिर कौन सी बची? ये आयतन, यही भैया तुम्हारी सदिश राशि नहीं है। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? अब का सदिश पूछ ली, ये विस्थापन भैया सदिश है, अभी ऊपर भी इसकी बात करिए। चलिए, तो बल का एसआई मात्रक जब भी पूछ ले न्यूटन को फेंक कर मार दो, ठीक है जी। बल का एसआई मात्रक क्या है? न्यूटन भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं मेरे दोस्त दाब। दाब का एसआई मात्रक क्या है? अब दाब का एसआई मात्रक पूछ लिया मेरे भाई, तो दाब का एसआई मात्रक होता पास्कल। अबे पास्कल दाब का एसआई मात्रक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आवर्ती का एसआई मात्रक। भैया आवर्ती का एसआई मात्रक होता हर्ट्स, और भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लियो तीन चार, इंगे भी इंगे भी, ठीक है। तो हर्ट्स जो है क्या है, आवर्ती का एसआई मात्रक है। तो चलिए मेरे दोस्त इससे आगे की बात हम अब कर लेते हैं। इससे आगे है मेरे भाई तापमान का एसआई मात्रक क्या है? तो तापमान का एसआई मात्रक क्या भैया दुनिया जानती है, ना जानते हो तो आज जान लो। केल्विन जो है ना इसमें, कैल, हाँ केल्विन, सॉरी केल्विन जो है ना इसमें यही होता है आपका क्या, तापमान का एसआई मात्रक। इस सेल्सियस को मत मान लेना भैया, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन इसी में हो जाती है। तो कैल सेल्सियस नहीं है भैया, केल्विन है एसआई मात्रक तापमान का। चलिए आगे की बात करते हैं अभी हम। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत धारा की बात हो रही है तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक है एम्पियर। और ये जो विद्युत धारा ना, ये मूल राशि है भैया, इस बात को ध्यान रखना। और ये जो एम्पियर है ये मूल मात्रक है, बहुत ध्यानपूर्वक इन बातों को ध्यान रखना है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, थोड़ा तेज़ी से चलेंगे वीडियो में, ठीक है। आपको अगर थोड़ी तेज़ लगे वीडियो तो आप स्लो मोशन में भी देख सकते हैं वीडियो को, स्लो मोड करके, स्पीड स्लो करके इसकी, ठीक है। तो मैं थोड़ा तेज़ी से चलूँगा, क्वेश्चन ज़्यादा है, समय कम है। चलिए, ध्वनि की तीव्रता का ऐसा ही मात्रक, अब भैया ध्वनि की तीव्रता पिछली वीडियो में भी बता दिया, डेसिबल है। चलिए, ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या है? ऊष्मा, अबे भाई ऊष्मा यार पिछली वीडियो में तो बताया ही था, किसने बना दिए क्वेश्चन, कोई बात नहीं, जूल है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं मेरे दोस्त, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? अब ऊष्मा की इकाई कौन सी नहीं है? ये सेम क्वेश्चन डिट्टो का डिट्टो पिछली वीडियो में पढ़ाया यार, हद हो गई। वाट इसका आंसर है। चलिए, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? तो भैया ऊर्जा का जो एसआई मात्रक है अब का वो बताना, अब का आया मजेदार क्वेश्चन। अब ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है ये बात हमें समझनी है। बायल, बॉयल होता है या फिर वाट होता है, न्यूटन होता है, पास्कल होता है। अब यार ऊर्जा का ना तो पास्कल होता है तो दाब का होता है मेरे भाई, न्यूटन जो है बल का होता है, ठीक है। अब बायल और चार्ल्स के इनके तो अपने अलग ही नियम है, तो इसमें वाट को लगा लो यहाँ ऑप्शन देखते हुए, हालांकि बिल्कुल सही तो है नहीं, पर लगा लो अपना जो तुम ऑप्शन देखते हुए, ठीक है। त्वरण का एसआई मात्रक, त्वरण का एसआई मात्रक अगर पूछ ले मेरे भाई तो बड़ी सिचुएशन में पड़ जाते हैं, लेकिन इसका आंसर आपको तुरंत बता देना है। क्या है? वर्ग प्रति मीटर सेकंड, यानी सॉरी वर्ग बोल रहा हूँ यार मैं, मीटर प्रति वर्ग सेकंड, ठीक है, वर्ग सेकंड या इसको कहेंगे मीटर पर सेकंड का स्क्वायर भी इसको कह सकते हैं, ठीक है, मीटर पर सेकंड का स्क्वायर ये हमें रटा हुआ सा रहता है, ठीक है ना। लैंग्वेज इसमें लेकिन लिखी हुई देखनी है ना हमें तो थोड़ा सा। अरे देखो केल्विन किसका मात्रा का बता दोगे तापमान का, छुट्टी करो भैया। प्रतिरोध किसका मात्रा का भैया बता दो यार, ओम, सॉरी ओम किसका मात्रक है प्रतिरोध का, प्रतिरोध का मात्रक क्या है ओम में बता दोगे। चलिए अगला देखते हैं, पारसेक, भैया इकाई है ये, दूरी मापने की इकाई है यार, बात बताई थी हमने अपनी वीडियो में, इसको देखना आप। चलिए इसके आगे देखते हैं, एक पारसेक बराबर, अबे भैया मैंने बताई थी 3.26 प्रकाश वर्ष बताई थी, इसमें 25 लिख रहा है। अब इसके अलावा इसके आसपास का कोई ऑप्शन नहीं है, तो अब हम इसको मानेंगे नहीं मानेंगे 25 को सही, बिल्कुल सही मानेंगे। एग्जैक्ट में तो मेरे दोस्त ये 3.26 ज़्यादातर लिखी मिलती है हमें, नहीं 3.26 प्रकाश वर्ष, ठीक है। चलिए इससे आगे का अगर हम क्वेश्चन देखें मेरे भाई, तो प्रकाश वर्ष होता है। अब ये समस्या आई, प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो वह वर्ष जिसमें कार्य भार हल्का रहा हो, हद हो गई, कितना बेवकूफ़ सा क्वेश्चन है। चलिए, वह वर्ष जिसमें सूर्य का प्रकाश अधिकतम रहा हो, अधिकतम रहा उसे प्रकाश वर्ष कहेंगे। हद हो गई यार। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी प्रकाश वर्ष कहलाएगी। हाँ जी भाई साहब, ये बिल्कुल सही बात है। एक वर्ष में जो
प्रकाश द्वारा दूरी चली जाती है ना, उसी को कहते हैं मेरे भाई प्रकाश वर्ष। चलिए आगे देखते हैं अभी हम। प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से इकाई है, किसकी इकाई है प्रकाश वर्ष? दूरी की है भैया, पहली वीडियो में बहुत तेजी तेजी से बताया, मोस्ट इम्पोर्टेंट। और ये है मेरे भाई फर्मी, वह मात्रक है जो व्यक्त करता है भैया, लंबाई व्यक्त करता है यार फर्मी तो। चलिए अगला क्वेश्चन, विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मात्रक है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक पूछ लिया भैया यहाँ ने, और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक मैंने आपको लिखवाया है, आप वीडियो को देख सकते हैं, पहली वीडियो में लिखवाया है ये मैंने। न्यूटन पर कूलाम्ब होता है, न्यूटन पर कूलाम्ब होता है मेरे भाई। चलिए अगला क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र बल की एसआई इकाई, चुंबकीय क्षेत्र बल की एसआई इकाई होती है मेरे भाई टेस्ला, ठीक है। चलिए अच्छा, मैंने आपको पहले भी बताई थी ये बात, मैं अभी फिर बता देता हूँ। एक ही राशि के एक से अधिक मात्रक होते हैं मेरे भाई, ठीक है। अब हमें मौका वारदात को पकड़ना होता, कुल मिला के कहने का मतलब ये है ऑप्शन देख के हमें आंसर लगाने होंगे, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन चुंबकीय क्षेत्र की इकाई नहीं है? अब चुंबकीय क्षेत्र की इकाई नहीं पूछ रहा, इसका मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीन इकाई है इनमें से और एक नहीं है। बात आ रही है समझ में? तो अभी मैंने बताई तुम्हें एक से अधिक मात्रक हो सकते हैं भैया। देखो गॉस भी क्षेत्र का है, टेस्ला भी है, न्यूटन पर एम्पियर मीटर भी इसी का ही है, लेकिन वेबर जो है ये नहीं है भैया चुंबकीय क्षेत्र का, ठीक है। चलिए इसके आगे, समय की इकाई निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? समय की इकाई, अब दिन, वर्ष, प्रकाश वर्ष, ये तो दूरी का प्रकाश वर्ष यही ना है इसका मतलब। चलिए, यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई, यांत्रिक ऊर्जा बस जूल है, ऊर्जा की इकाई जूल है तो यांत्रिक ऊर्जा की भी जूल ही होगी, इस बात को ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल। पास्कल किससे? दाब या दबाव से। सेम डिट्टो क्वेश्चन पुरानी पिछली वाली वीडियो में कराया है। कार्य का मात्रक ये भी कराया शायद मैंने, जूल है इसका आंसर। चलिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई होती है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई जो होती है मेरे भाई वो ऊर्जा की इकाई होती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये भी शायद पुरानी वीडियो में कराया। डॉब्सन, यार देखो पुराने क्वेश्चन आ रहे हैं, ये क्या करूं, क्वेश्चन बचा ही नहीं, मैं सारे क्वेश्चन आपको बेहतरीन बेहतरीन करा रहा हूँ ना, तो क्वेश्चन फिर बचते नहीं हैं तो रिपीट हो जाते हैं। अब डॉब्सन ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई है। चलिए, रेडियो धर्मिता की इकाई है, ये आया नया क्वेश्चन भैया। तो रेडियो धर्मिता जो मापी जाती है क्यूरी में मापी जाती है, क्यूरी, क्योंकि मैडम क्यूरी ने खोज करी थी इसकी, ठीक है।
अच्छा, सीजीएस प्रणाली में श्यानता गुणांक की इकाई क्या है? अच्छा, अब ये जो क्वेश्चन आ जाते हैं सीजीएस पीजीएस वाले, ये हमें डरा देते हैं। और इसका है poise per centimetre square, poise per centimetre square है। इसी को जब हम ऊपर लिखेंगे तो माइनस का दो लगाना पड़ेगा हमें, ठीक है। चलिए, मेगावाट बिजली मापने की इकाई है जो यार उत्पादित की जाती है भैया, उत्पादित। पुराने क्वेश्चन आ रहे हैं। आवाज, आवाज की माप का एकमात्र, एक मात्रक क्या है? आवाज की माप का एकमात्र डेसिबल है यार आवाज का तो। अगला क्वेश्चन, चालक की वैद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या है? ओम होगी भैया। और इसमें आगे देख लेते हैं, यह मूल इकाई, मूल इकाई एम्पियर भी है यार, कैंडला भी है मूल इकाई, तो केल्विन भी है, न्यूटन नहीं है मूल इकाई, ठीक है। डिट्टो क्वेश्चन भैया, डिट्टो पुरानी वीडियो में कराए हैं, इसीलिए मैं तेजी तेजी से चल रहा हूँ। जो डिट्टो क्वेश्चन है, पुरानी वीडियो आप ज़रूर देख लें, बहुत बेहतरीन वीडियो है। चलिए, क्यूरी किसकी यूनिट है? क्यूरी किसकी यूनिट है? रेडियोधर्मिता की यार, अभी तो बात करी थी इस क्यूरी की, क्यूरी फिर आ गई, चलो खैर कोई बात नहीं। निम्नलिखित में से किस एक की इकाई मैक्सवेल है? अच्छा, ये मैक्सवेल किसकी इकाई है मेरे भाई? ये चुंबक फ्लक्स की इकाई है मैक्सवेल। और जो मैंने फिजिक्स की वीडियो बनाई थी ना, पहला पार्ट जो बनाया था फिजिक्स डिस्क्रिप्शन वाला, डिस्क्राइब वाला जो है, तो उसी में सबसे पहले पार्ट में ये क्वेश्चन मैंने कराया और मैंने बताया था यही पेपर में पूछा जाता है भैया। निम्नलिखित में से कौन गति का मात्रक नहीं है? अच्छा देखो, अब गति का मात्रक नहीं है ये क्वेश्चन पूछ लिया। अब देखो भैया, मीटर पर सेकंड में भी गति मापते हैं, किलोमीटर पर घंटा में भी गति मापते हैं, ठीक है, सेंटीमीटर पर सेकंड में भी गति मापते हैं, लेकिन मीटर और घंटे का स्वाद नहीं बना, ये काम खराब है, तो सी इसका गलत आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राशि का कोई मात्रक नहीं है? अब भैया बड़ी अजीब सी बात हो गई, ऐसी राशि जिसका कोई मात्रक ही ना है। देखो, गति का है भाई साहब, घनत्व का है भाई साहब, आपेक्षिक घनत्व का, अच्छा आपेक्षिक घनत्व ये नहीं होता किसी भी चीज़ का, अगर आपेक्षित लग गया मेरे भाई तो समझो उसका मात्रक गायब हो गया। मैं रीजन बताऊंगा जब, जब हम पढ़ रहे होंगे फिजिक्स के अगले चैप्टर, ठीक है। चलिए, आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या है? अबे यार अभी तो बताया कोई नहीं होता आपेक्षिक लगते ही। चलो, खाद्य ऊर्जा को किस इकाई में माप सकते हैं? खाद्य ऊर्जा की बात है भैया ये, तो इसे कैलोरी में मापोगे, कैलोरी में कैसे? कैलोरी। चलिए, अबे ये कहाँ से आ गया?
हद हो गई यार, जन कहाँ से ये नंबरिंग का बीच में आ गया हमारे क्वेश्चन के। कोई बात नहीं, चलो भैया ऐसा भी देख लेंगे। आगे देख लेते हैं, किलोवाट घंटा मात्रक है, किसका मात्रक है भैया किलोवाट घंटा? आ, ये होना चाहिए यार मेरे विद्युत ऊर्जा का, ठीक है, विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। एम्पियर क्या मापने की इकाई है? अभी थोड़ी देर पहले ही तो बताया था, वैद्युत धारा मापने की इकाई है। क्वेश्चन पारिस्थितिक दाब, इसे नहीं बताऊंगा क्योंकि पुरानी वीडियो में बता चुका हूँ, चलो छोड़ो इसे आगे को। अगला फैराडे इकाई है, किसकी इकाई है फैराडे? भाई ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आया, ये पहली वीडियो में भी नहीं आया। तो यह है कैप से कैपेसिटेंस, ठीक है, इसकी है ये फैराडे। हाँ फैराडे तो एक और चीज़ की भी है मेरे भाई, किसकी है फैराडे? फैराडे फैराडे, अब फैराडे ने उसका बाएं हाथ के नियम दिए हैं, माइकल फैराडे, ठीक है। और फैराडे ने विद्युत डायनेमो भी बनाया है मेरे विचार से, तो यही है, ठीक है। चलिए अब देख लीजिए इसके आगे हैं भौतिक मात्रा प्रे प्रेरकत्व इकाई, वह कहाँ गया ये गायब हो जाता, अब आया। प्रेरकत्व की इकाई क्या है? तो प्रेरकत्व की इकाई है मेरे भाई हेनरी। चलिए अगला क्वेश्चन है प्रतिबाधा की इकाई। अब प्रतिबाधा की इकाई तो ओम, ये प्रतिबाधा बताऊं मैं तुम्हें क्या है, आप समझोगे जब इंग्लिश में बोलूँगा इसे। ये प्रतिरोध है मेरे भाई, प्रतिरोध रेजिस्टेंट, ठीक है। तो प्रतिरोध को प्रतिबाधा लिख दिया इन्होंने। भौतिक मात्रा एंट्रोपी इकाई है, किसकी इकाई है भैया एंट्रोपी? तो जूल प्रति केल्विन, इसकी एंट्रोपी की जो इकाई है जूल प्रति केल्विन है। भौतिक मात्रा जार्क की इकाई क्या है? भाई ये बड़ा अजीब सा क्वेश्चन आया यार, जार्क की इकाई क्या है? तो यह है मीटर पर सेकंड घन, ठीक है। चलिए अब चुंबकीय क्षेत्र की ताकत, ओ मेरी जान ताकत आ गई इस बार, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की ताकत बतानी है भाई साहब, ताकत का मात्रक क्या है? तो है एम्पियर प्रति मीटर, ठीक है मेरे भाई, ताकत का मात्रक। अगला है भौतिक मात्रा, ये क्या है? भौतिक मात्रा तनाव की इकाई क्या है? अब तनाव की पूछ रहे हैं भाई, तनाव, खिंचाव, दबाव, बात एक ही तो हुई, तो पास्कल हुआ ना, ठीक है। चलिए और है तुम्हारा भौतिक मात्रा यंग मापांक की इकाई क्या है? यंग मापांक की है मेरे भाई पास्कल। चलिए।
भौतिक मात्रा वैद्युत चालकता की इकाई क्या है? विद्युत चालकता की इकाई पूछ ली इसमें, तो सीमेंस जो है ये विद्युत चालकता की इकाई है। अगला है भौतिक मात्रा, ये कौन सी मात्रा हुई मेरे भाई? चुंबकीय प्रवाह घनत्व की इकाई। चुंबकीय प्रवाह घनत्व की इकाई क्या है? तो टेस्ला हो जाएगी यार। एक है टेस्ला किसकी इकाई है? हद कर दी यार, अभी तो बताई मैंने। चुंबकीय प्रेरण की लगा दो इसमें, मौका देख कर चौका लगाना। टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की भी है लेकिन भाई साहब, ठीक है, तो इसकी भी है ये, इसमें भी घबराने वाली कोई बात ना, कभी लड़ पड़ो आपस में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या है? भाई बल आघूर्ण की बहुत टॉप इकाई है, न्यूटन मीटर, ठीक है जी। तो चलिए दोस्तों, ये दूसरी वीडियो का भी समापन हो गया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे दोस्त, धन्यवाद। अबे कैसे, अबे मुझे लगता है यार वीडियो ही न हो रही दिखे रिकॉर्ड, मत्था घूम।